नमस्कार, आज के सत्र में हम लोग अध्ययन करेंगे Education and Teaching, शिक्षा की प्रक्रिया और शिक्षण की प्रक्रिया, दोनों में क्या तालमेल है और क्या अंतर है। टीचिंग जो है, हम लोग जानते हैं कि क्लासरूम सिचुएशन में किसी खास क्लास के लिए की जाती है और जो लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स होते हैं उस क्लास के लिए, उन लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स को प्राप्त करने का प्रयास उसमें किया जाता है। तो टीचिंग जो है वह टीचर करता है जो स्पेसिफिक सब्जेक्ट का होता है और उस सब्जेक्ट में उस बच्चे को तैयार करता है, उस, उसमें उसको डेवलप करता है। तो एजुकेशन क्या है? एजुकेशन का कंसेप्ट विस्तृत है, ब्रॉड कंसेप्ट है, जिसमें टीचिंग भी आता है, ट्रेनिंग भी आता है, इंस्ट्रक्शन भी आता है और कुछ और आता है। एजुकेशन का जो मेन फोकस है वह मेन फोकस है कि व्यक्ति के अंदर या छात्र के अंदर जो भी अंतर्निहित क्षमताएं हैं उसको बाहर लाना, उसको निखारना, उसको विकसित करना। और इस तरह से हम कह सकते हैं कि व्यक्ति का सर्वांगीण विकास करने का जो की प्रक्रिया है उसको हम शिक्षा कहेंगे। तो जब व्यक्ति का सर्वांगीण विकास होता है वह शिक्षा की प्रक्रिया है। लेकिन जब हम किसी सब्जेक्ट में बच्चे को हम डेवलप करने का प्रयास करते हैं तो वह टीचिंग का प्रोसेस है, वह शिक्षण की प्रक्रिया है। तो शिक्षण की प्रक्रिया में मुख्य रूप से एक विशेष क्लास में, विशेष कक्षा के लिए, विशेष विषय में उसको आगे बढ़ाया जाता है और एजुकेशन के प्रोसेस में उसके सर्वांगीण विकास करने का प्रयास किया जाता है। और जब बच्चा विभिन्न विषयों के द्वारा आगे बढ़ता है तो उसके द्वारा उसकी शिक्षा की प्रक्रिया चलती है। एक बात और ध्यान देने की है कि जब हम शिक्षा की प्रक्रिया कहते हैं तो शिक्षा की प्रक्रिया में जो वह विषय विशेष के लिए जो वह आगे बढ़ रहा है, बच्चा जो सीख रहा है वह तो है, लेकिन शिक्षक जो है उसके व्यक्तित्व से प्रभावित होकर के, शिक्षक के जीने के तरीके से प्रभावित होकर के, शिक्षक के अंदर जो एक आभा है उस आभा से प्रभावित होकर के जो बच्चे प्रभावित होते हैं उससे जो सीखते हैं कि कैसे नैतिक होना है, कैसे आदर्शात्मक मूल्यों को अपने में आत्मसात करना है, कैसे हमें देश के प्रति एक अच्छा ख्याल रखना है, कैसे हमें अपने समाज में सहयोग करना है, कैसे अच्छे-अच्छे मूल्यों को हमें जीना है, यह जो सीखते हैं यह शिक्षा की प्रक्रिया है।
तो शिक्षा एक ब्रॉड कंसेप्ट है जिसके अंतर्गत संपूर्ण विकास किया जाता है, भावात्मक विकास किया जाता है, उसमें मूल्यों का विकास किया जाता है, उसके कॉग्निटिव डोमेन का डेवलपमेंट किया जाता है, उसके अफेक्टिव डोमेन का डेवलपमेंट किया जाता है, जरूरत पड़ने पर उसके साइकोमोटर डोमेन का डेवलप किया जाता है और एक तरह से सर्वांगीण विकास किया जाता है ताकि उसका कोई पक्ष छूट न जाए। और एक बात और भी है कि जो उस जिसको कुछ लोग मानते हैं, और आजकल स्पिरिचुअल इंटेलिजेंस की बात तो मान्य हो गई है साइकोलॉजी में, तो जो स्पिरिचुअल एस्पेक्ट है वह भी उसका डेवलप किया जाता है। और जब इस तरह से डेवलप होता है तो उसको हम एजुकेशन प्रोसेस कहेंगे, और जब केवल विषय विशेष की टीचिंग करते हैं तो वह टीचिंग प्रोसेस हुआ। मुझे लगता है आप स्पष्ट हो गए होंगे। धन्यवाद।